MadhyaPradesh की सरकार पर साढ़े तीन लाख करोड़ के आसपास का कर्ज है, जिसकी वजह से 38 योजनाओं पर रोक लगाई गई है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कौन कौन सी योजना पर किस तरीके की रोक लगी है ये भी डिटेल में जानेंगे। साथ ही लोगों के मन में बस एक ही सवाल आ रहा है कि क्या लाडली बहना योजना भी बंद की जा रही है, तो इसको लेकर भी अपडेट आया, इस पर भी चर्चा करेंगे। साथ ही ये भी जान लेते हैं कि ऐसी कौन सी योजनाएं हैं जिनकी वजह से MadhyaPradesh की सरकार का जो कर्ज है वो बढ़ता चला जा रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे स्कूटी योजना। आपको पता होगा कुछ समय पहले स्कूटी योजना की घोषणा जो है वो की गई थी। सबसे पहले जो भी ये घोषणा की गई थी इस योजना के बारे में, उसमें बोला गया था कि लड़कियों को दिया जाएगा और अगर सिर्फ लड़कियों को स्कूटी दी जाती तो 75 करोड़ ही इसमें लगते, लेकिन चुनाव में लड़कों को भी स्कूटी देने की घोषणा कर दी गई, जिसके बाद अब 200 करोड़ रुपए इस स्कूटी योजना के तहत लगेंगे। 200 करोड़ जो है सिर्फ इस योजना के तहत लगेंगे, मतलब काफी ज्यादा रकम जो है ये योजना भी आ, कवर कर रही है। इसके बाद आती है संविदा कर्मी, इनका वेतनमान बढ़ा दिया गया है, अभी कुछ समय पहले हमने चर्चा भी की थी। इस पर अब 2000 करोड़ रुपए का भार आ रहा है सरकार पर। उन्हें लैपटॉप देने की भी घोषणा हाल ही में की गई थी, जिसको लेकर और ज्यादा खर्च बढ़ रहा है। साथ ही पुलिस पुलिस में क्या कहा गया है कि वर्दी, भोजन और पेट्रोल समेत कई भत्ते बढ़ा दिए गए हैं पुलिस के लिए, है ना। पेट्रोल पर ही हर महीने एक पुलिसकर्मी पर 1500 से 2000 रुपए खर्च हो रहा है। हर पुलिसकर्मी पर 1500 से 2000 मतलब बहुत ज्यादा होता है। ये भी एक सरकार पर काफी बड़ा वित्तीय दबाव देखने को मिल रहा है। कुछ योजनाओं पर कटौती करी जाएगी कहा जा रहा है। यहाँ पर देखेंगे महाकाल परिसर, मेट्रो ट्रेन जैसी कई योजनाओं का काम हो सकता है प्रभावित। लाडली बहना के लिए ही चाहिए 4200 करोड़ रुपए अभी फिलहाल। लाडली बहना योजना का क्या होने वाला है इसके अपडेट को लेकर भी हम चर्चा करेंगे। पंचायत को लेकर क्या कहा जा रहा है कि सभी श्रेणियों में वेतन बढ़ा दिया गया, ग्रांट में जो राशि जारी होती थी उसे वेतन वेतन मद में डाल दिया गया है। साथ ही MadhyaPradesh में तेईस हजार रोजगार सहायकों का वेतन दुगना हो गया है, मतलब कि वेतन बढ़ाने की वजह से भी काफी ज्यादा, यानी सैलरी बढ़ाने की वजह से भी सरकार पर काफी बड़ा बोझ जो है वो आया है। अब गैस सिलेंडर योजना कुछ समय पहले ही आपने सुना होगा, लाडली बहना को साढ़े चार सौ रुपए में सिलेंडर देने का जो वादा किया गया था, इसके लिए अस्सी से नब्बे करोड़ रुपए महीने में चाहिए। बचे तीन महीने के लिए तीन सौ करोड़ की जरूरत है। पहले इसे एक सावन मास के लिए रखा गया था, अब ऐसा नहीं है। धीरे धीरे जो योजनाओं का दायरा बढ़ाया जा रहा है, जो पैसे बढ़ाए जा रहे हैं, जो सैलरी बढ़ाई जा रही है, उसको लेकर सरकार पर काफी बड़ा बोझ है। साथ ही साढ़े तीन लाख करोड़ के आसपास का कर्ज जो है वो यहाँ पर MadhyaPradesh की सरकार पर देखा जा रहा है। अब आगे अगर हम बात करें लाडली बहना योजना की, तो उससे पहले कुछ उन योजनाओं के नाम देख लेते हैं जिन योजनाओं पर वित्तीय रोक लगाई गई है। तो टोटल करीब अड़तीस विभागों की अलग अलग योजनाओं के खर्च या भुगतान के लिए पहले वित्त विभाग की अनुमति जरूरी होगी। तो डायरेक्टली पूरी तरीके से नहीं रोका गया, अगर आप बात को समझे तो परमिशन लेनी पड़ेगी, यानी कि इन योजनाओं का अगर काम आगे बढ़ाना है तो उसके लिए परमिशन लगेगी, पूरी तरीके से बंद नहीं करी गई है, बस परमिशन लेनी पड़ेगी ताकि जो पैसा वहां पर जारी किया जा रहा है उस पर एक थोड़ा सा बैरियर लग सके, थोड़ा लगाम लग सके। तो योजनाओं के नाम देख लेते हैं। मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना, महाकाल परिसर विस्तार योजना, खेलों को प्रोत्साहित करने वाली खेलों को प्रोत्साहित करने संबंधित जितनी भी योजनाएं हैं जिससे खेल को प्रोत्साहन मिल रहा है उस पर जो राशि दी जा रही है उस पर भी थोड़ा सा रोक लगाया गया, यानी कि अनुमति लेनी पड़ेगी, उसके बाद ही इन पर खर्च करना है। जो पुरस्कार दिए जाते हैं खेल संबंधित योजनाओं के थ्रू उन पर वित्तीय रोक लगाई गई है। मंत्रियों या ऑफिसरों के बंगले की जो मरम्मत करवाई जाती है उस पर जो पैसा खर्च होता है उसके लिए भी परमिशन लेना पड़ेगा। पीएम सड़क योजना, आदिवासियों से संबंधित जितनी भी योजनाएं हैं सभी के लिए खर्चा करना है तो यहाँ पर जो है परमिशन लेना पड़ेगा। हवाई पट्टी विस्तार के लिए मुख्यमंत्री ऋण समाधान योजना, साथ ही मेट्रो रेल का जो काम चल रहा है उसके साथ ही अन्य कई योजनाएं हैं योजनाएं हैं जिनको अगर चलाना है तो उसके लिए परमिशन लेनी पड़ेगी। अगर पैसा खर्चा करना है, बढ़ाना है, घटाना है, जो भी करना है उसके लिए परमिशन लेनी पड़ेगी। अब जान लेते हैं कि आखिर लाडली बहना योजना का क्या होने वाला है, जिसको लेकर सभी लोग बहुत ज्यादा चिंतित हैं। तो देखिए, अभी कुछ समय पहले एक लेटर वायरल हुआ था, जिस लेटर में क्या है ये जान लेते हैं। कार्यालय परियोजना अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग सागर ग्रामीण टू की तरफ से निर्देश जारी किया गया है, ऐसा उस टाइम पे न्यूज में आया था, ठीक है। इस लेटर में लिखा गया था, यानी लेटर के थ्रू निर्देश जारी किया गया था, जिस लेटर में लिखा हुआ है कि जो भी आंगनवाड़ी सहायिका, कार्यकर्ता, समस्त अध्यक्ष, सचिव स्व सहायिका समूह के सदस्य अगर लाडली बहना योजना का लाभ ले रहे हैं तो वो अपने लाभ का परित्याग कर दें। यानी अगर वो लाभ ले रहे हैं, इनमें से कोई भी अगर लाभ ले रहे हैं लाडली बहना योजना का, तो वो लाभ लेना छोड़ दे। पंद्रह दिन के अंदर ऐसे लोग अपने लाभ का परित्याग नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी की जा सकती है। देखिए, लाडली बहना योजना जब शुरू किया गया था ना, तो उसमें कुछ क्राइटेरिया दिया गया था कि भाई अगर आप इनकम टैक्स भर रहे हैं तो आप इस योजना का लाभ नहीं ले सकते, कुछ एकड़ की जमीन से ज्यादा अगर आपके पास है तो आप योजना का लाभ नहीं ले सकते। काफी सारी चीजें थी। ये भी था कि परिवार में अगर कोई सरकारी नौकरी कर रहा है तो भी योजना का लाभ नहीं ले सकते। तो ये सारे क्राइटेरिया को फॉलो करेंगे तो ही आप जो है लाडली बहना योजना का लाभ ले सकते हैं। लेकिन कई लोग क्या कर रहे थे कि पात्र न होते हुए भी यहाँ पर गलत तरीके से योजना का लाभ ले रहे थे, जिस वजह से सरकार पर और भी ज्यादा कर्ज का बोझ बढ़ रहा है। तो यहाँ पर एक लेटर जारी किया गया किया गया था, लेकिन बाद में जो है इस लेटर को खारिज कर दिया गया। इसमें कुछ पोर्टल संबंधित जानकारियां नहीं थी, इस वजह से इस लेटर को जो है खारिज कर दिया गया था। साथ ही यहाँ पर अगर हम बात करें लाडली बहना योजना की, तो जब से MadhyaPradesh में नई सरकार आई है, मुख्यमंत्री नए आए हैं, याद होगा आपको अभी हाल ही में चुनाव के रिजल्ट आए, जिसके बाद जो है बीजेपी की जीत हुई और mohan yadav जी को मुख्यमंत्री बनाया गया। तो जब से मुख्यमंत्री mohan yadav जी बने हैं उसके बाद से ये चर्चा तेज हो गई है कि लाडली बहना योजना का क्या होगा। तो इसको लेकर जब सवाल जवाब किए गए तो ये पता चला कि जो भी योजनाएं, कहा यह गया है कि जो भी योजनाएं लाभ लाभ दे रही हैं, जो भी योजनाएं लोगों को फायदा दे रही है, उन योजनाओं को चलाया जाएगा। जो योजनाएं लोगों को फायदा नहीं दे रही है उन योजनाओं के बारे में बाद में बात करेंगे। मतलब सीधी बात यह है कि जो योजनाएं सही ढंग से चल रही है, लोगों को लाभ दे रही है, तो उन योजनाओं को चलाया जाएगा और जो नहीं दे रही है उनको बाद में देखेंगे। और क्लियर यहाँ पर जो है ये नहीं बताया गया कि लाडली बहना योजना बंद होगी या नहीं होगी, अभी तक स्पष्ट नहीं किया गया। लेकिन जिस हिसाब से हम बढ़ते हुए कर्ज को देख रहे हैं, साढ़े तीन लाख करोड़ का जो कर्ज है ये बहुत ज्यादा है और ज्यादातर योजनाओं की वजह से ही ये कर्ज बढ़ता चला जा रहा है। ठीक है, तो जिस तरीके से हम ये देख रहे हैं और वित्तीय रोक जिस तरीके से अड़तीस विभागों की योजनाओं पर लगाई गई है, उसको देखते हुए थोड़ा सा हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि हो सकता है आने वाले समय में जो है लाडली बहना योजना जो है या तो वो थोड़ा सा उसका जो पैसे का जो अमाउंट है वो कम किया जाएगा या फिर उसको बंद किया जा सकता है। अभी ऐसा कुछ भी क्लियर नहीं बोला गया, इसीलिए हम भी इस पर ज़्यादा क्लियर तरीके से बात नहीं कर पा रहे हैं। बाकी अभी जितना पता चला है उससे यही आप लोग थोड़ा सा अंदाजा लगा सकते हैं कि हो सकता है जो राशि है उतनी ही रहेगी, क्योंकि कहा गया था पहले एक हजार रुपये दिया जा रहा था, उसको बारह सौ पचास रुपए करके बढ़ाया गया, उसके बाद बोला गया कि इसको हम तीन हजार तक लेके जाएंगे, लेकिन हो सकता है जितना अभी बारह सौ पचास दिया जा रहा है उतना ही दिया जाए या उससे थोड़ा सा कम कर दिया जाए। पूरी तरीके से बंद होने के बारे में अभी तक कोई भी यहाँ पर न्यूज़ नहीं आया है, तो अभी आप लोग निश्चिंत रहिए। बाकी जब ये खबर आएगी तो फिर हम इसको डिस्कस करेंगे। आगे और भी कई सारी चीजें हैं जिन पर वित्तीय रोक लगाई गई है। गृह विभाग द्वारा गैलेंट्री अवार्ड देने पर, पुत्र पुत्रियों को प्रतिरक्षा में भर्ती कराने वाले माता-पिता को सम्मान निधि और पुरस्कार देने पर, सीएम एक्सीलेंस अवार्ड पर, कोविड नाइन्टीन उपचार और प्रबंधन के लिए भी अनुमति लेना होगा। यहाँ पर जितने भी आप देख रहे हैं ना अवार्ड वगैरह या फिर जितनी भी चीजें आप देख रहे हैं, उन सभी चीजों में जो भी खर्च हो रहा है उसमें वित्तीय रोक लगाई गई है, यानी कि परमिशन लेना पड़ेगा। सीधी सी बात है, बंद नहीं किया गया, परमिशन लेना पड़ेगा। अब जो भी खर्चा होगा उसके लिए परमिशन लगेगी, सिंपल सी बात यही है। यहाँ पर भी आपको देखने को मिल रहा होगा कोविड नाइन्टीन उपचार और प्रबंधन के लिए भी अनुमति लेना पड़ेगा। अब नेक्स्ट देखते हैं किसानों से संबंधित काम पर क्या प्रभाव यहाँ पर पड़ रहा है। जो किसानों से संबंधित काम है उन पर क्या इस चीज का इन्फ्लुएंस पड़ रहा है। एक जिला एक उत्पाद योजना, एजेंसी या ठेकेदारों द्वारा किसानों के खेतों पर नलकूप खनन पर सहायता दिए जाने, मुख्यमंत्री ऋण समाधान योजना संचालित किए जाने, सहकारी बैंकों को अंश पूंजी देने का काम सीधे तौर पर विभागों द्वारा नहीं किया जा सकेगा। यानी कि यहाँ पर भी क्या लगेगी, परमिशन लगेगी। अब जो भी ऐसे काम होंगे जिनमें खर्चा है उन सभी चीजों के लिए परमिशन लेना पड़ेगा। क्यों? इसका एक बहुत बड़ा कारण है।
कहीं ना कहीं ये जो खर्चा होता चला जा रहा है इसकी वजह से ही MadhyaPradesh की सरकार के ऊपर इतना बड़ा कर्जा जो है, लाखों करोड़ों का कर्जा जो है वो हमको देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं से थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं से थोड़ी सी कटौती करनी पड़ेगी। तो हो सकता है आने वाले समय में ऐसा हो कि जितनी भी योजनाएं चल रही हैं उन पर थोड़ा थोड़ा करके कटौती किया जाए। तो ऐसा क्लियरली कहीं नहीं बोला गया है कि लाडली बहना योजना पर जो है वो रोक लगाई जा रही है। तो कहीं पर भी अगर कोई वायरल न्यूज़ आ रहा है आपके सामने, अभी तक की बात करें, मैं आज तक की बात कर रही हूँ, कोई भी वायरल न्यूज़ या फेक न्यूज़ अगर आपने पढ़ा है तो उसको ध्यान रखिएगा, पूरी तरीके से वो फेक है। अभी तक कोई भी इस तरीके की चर्चा जो है वो नहीं की गई है, ना ही क्लियरली बताया गया है कि लाडली बहना योजना का क्या होने वाला है। ये भी नहीं बोला गया है कि उसको चलाया जाएगा, ये भी नहीं बोला गया कि उसको रोका जाएगा। तो ये बात ध्यान में रखिएगा, अभी तक क्लियरिटी नहीं मिली है। खैर आज के लिए इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you so much.